लोकास्था का महापर्व छट शुक्रवार को नहाई खाय के साथ शुरू हो गया है। शनिवार को खरना के तहट घर में मिठाई वगुड की खीर बनाए गई। मिठाई वगीर को खाकर छट व्रत प्रारंब हुआ। पर्व को देखते हुए घाट की साफ सफाई की। घाट में छट पूजा की जाएगी। चार दिनों तक चलने वाले पर्व के दूसरे दिन शनिवार को खरना हुआ। रविवार 19 नमबबर को व्रतीधारी महिलाय संध्या सूर्य देवता को अरग्य देकर पूजन करेंगी। इसके अगले दिन चौथे दिन सुभा भगवान सूर्य को अरग्य देकर पर्व का समापन होगा। मालूं हो कि छट महापर्व सूर्य उपासना का सबसे बड़ा त्योहार होता है। हिंदु पंचान के अनुसार कार्तिक शुक्ल पश्ठी तिथी पर छट पूजा होती है। भगवान सूर्य के साथ छटी माई की भी पूजा उपासना विधी विधान के साथ की जाएगी। छटी माई सूर्य देव की बहन है। धार्मिक मानिता के अनुसार छट व्रत संतान प्राप्ति करने की कामना कुशलता सुक्ष, सम्रिध्धी और दीरगायों की कामना के लिए किया जाता है। चतुर्थी तिथी पर नहाई खाय से पर्व की शुरुआत हो गई है। शश्टी तिथी को पूजा और डूपते भगवान सूर्य को अरगी के बाद अगले दिन सप्तमी को उपते सूर्य को जल दे कर प्रणाम करने के बाद व्रत का समापन किया जाएगा। यह व्रत कठिन माना जाता है। इसमें व्रती महिलाएं लगातार 36 घंटे निर्जला व्रत रखती हैं। सूर्य देव की उपासना और छट मया की पूजा करते संतान की प्राप्ती और लंबी उम्र की कामना करती हैं। नहाय खाय के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करने और साफ सुथ्रे कपड़े पहन कर भोजन करेंगी। निर्जला व्रत रखकर छटी मया की पूजा की जाएगी।